Bihar Shikshak Bharti में रिकॉर्ड आवेदन हो चुके हैं, लेकिन यूपी छात्रों के पास बड़ा मौका है। कैसे है पूरी अपडेट देंगे, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। शिक्षक भर्ती में अब तक सात लाख तिरानवे हज़ार आवेदन फाइनली आ चुके हैं। इसमें से केवल तिरसठ हज़ार ही नियोजित शिक्षकों ने आवेदन किया है। कल 19 तारीख थी, फाइनली डेट समाप्त हो चुकी है। 22 तक आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कुछ यहाँ पर शुल्क, एक्स्ट्रा शुल्क देकर आप आवेदन कर सकते हैं। तो बहुत ही कम लेट फीस देकर छात्र अब आवेदन करने वाले हैं। फाइनली लगभग आठ लाख ही आवेदन होंगे कुल एक लाख सत्तर हज़ार सीटों के सापेक्ष, जिसमें सबसे ज़्यादा जो आवेदन है वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए है। अपडेट दी गई है कि एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पदों पर शिक्षक भर्ती की आवेदन की अंतिम तिथि समाप्त हुई है। अब इसके बाद देखिए बड़ी संख्या में जानकारी निकल कर आई है कि कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षक में एक पद के लिए नौ अभ्यर्थी दावेदार हैं, जबकि नौ से दस में आप देखेंगे दो गुना और कक्षा ग्यारह से बारह में पद की तुलना में अभ्यर्थी ही कम है। यानी कि 11 से 12 वाले में जो भी यूपी की अन्य राज्य के छात्र आवेदन किए होंगे उनकी तो नौकरी पक्की है, लेकिन मुद्दा ये नहीं है। इसके अलावा भी बहुत बड़ी अपडेट अभी हम आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले आप ये समझ लें कि उत्तर प्रदेश या अन्य किसी भी राज्य के जो भी छात्र हैं उन सभी को केवल सोलह हज़ार पदों पर ही यहाँ पर नौकरी दी जाएगी। केवल सोलह हज़ार पद ही उनके लिए रिजर्व करके रखे गए हैं इस एक लाख सत्तर हज़ार में, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए अनारक्षित, इससे पहले एक दोस्तों भर्ती आई थी बिहार में, ठीक है, वो अड़सठ हज़ार पदों पर आई थी, लेकिन उसमें चौंतीस सौ शिक्षक बाहरी राज्य के सेलेक्ट हुए थे, जिसमें से सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश और झारखंड के थे। तो ये उत्तर प्रदेश के छात्र सबसे ज़्यादा सेलेक्ट होंगे। तो ये बहुत बड़ा मौका है कि जो सोलह हज़ार सीटें हैं, ठीक है, जो सोलह हज़ार सीटें आप देख पा रहे हैं, इन सोलह हज़ार में लगभग बारह हज़ार सीटें उत्तर प्रदेश के ही छात्र ले जाने वाले हैं। तो बहुत बड़ा मौका है उत्तर प्रदेश राज्य के छात्रों के पास, चाहे वो प्राथमिक शिक्षक के लिए हो, चाहे माध्यमिक के लिए हो, चाहे उच्च माध्यमिक के लिए हो, तीनों में आप बहुत बड़ा मौका यहाँ पर आपको मिलने वाला है। बहुत सीटें मिली हुई हैं, तो आप तैयारियां कर सकते हैं और उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।